इसका फाइदा इन दोनों को होगा इसके चलते बीजेपी की नितर तुवाली महायुती के लिए जीत कमार गासान नहीं है इतना ही नहीं भुजवल ने कहा कि प्रधान मती नरेंदर मोदी पर लोगों को भरोसा है एक बार फिर उनकी सरकार बने ये लोगों के इच्छा है लेकिन बीजेपी की चार सो पार किनारे को लिकर लोगों में डर भी है भुजवल ने ये बात एक चैनल को दिये साक्षातकार में कही है भुजवल का ये बयान ऐसे वक्त में आया जब चुना अपने पूरे जोर पर है नासिक सीट से चुना और रणने के चुक भुजवल ने हाना कि खुद को चुना विडिये से अलग कर लिया है लेकिन नासिक सीट पर उमिद्वार कौन होगा इसे लेकर अब तक कोई फैसला नहीं हो पाया है अजीद गुट से नाराजगी भुजवल ने इसको लेकर भी अपनी नाराजगी वेक्त किया है जब उन से पूचा गया कि क्या एनसिप अजीद गुट ने नासिक सीट पर अपना दावाद छोड़ दिया है इस पर भुजवल ने कहा कि मैं ऐसा नहीं कह सकता है इस बारे में पार्टी के वरश नेता ही फैसला ले सकते हैं मैं इतना जानता हूँ कि होली के दिन मुझसे कहा गया था कि मुझे नासिक में लोकसभा का चनाव लड़ना है मैंने खुद ये सीट नहीं मांगी थी लेकिन जब मुझसे चनाव लड़ने को कहा गया तब मैंने इस बारे में सोचना शुरू किया भतीजी के लिए टिकेट की चाहत दो याड़नौ में मेरा भतीजा इस सीट से सांसद है चुका है इसके बार सिबसिना के हेमत गोड़ से दो बार से सांसद है आमिशा के कहने के बाद जब इस सीट पर उमीदवारी घोशित नहीं हो पा रही थी अबिशी समाज के संगठन समता परिशब जिसके करता धरता खुद भुजवल है उन्होंने उमीदवार चुनाव में उतारने के तयारी कर महायुती पर दबा बनाना शुरू कर दिया है आपको ताद है कि भुजवल मराठो को OBC कोटे में से आरक्षन देने के खिलाब सबसे जावार खुल कर बोलने वाले नीता है इसलिए मराठा समाज उन्हें लेकर नाराज है ऐसे में भुजवल की समता परिशद है नासिक और छत्रपती संभाजी नगर में OBC उमीदवार खड़े करने का मन बनाया है खबर है कि नासिक से दिलीब खेरे और संभाजी नगर से मनोज गोर के ने नामांकन फॉर्म लिया है दोनों समता परिशद के पतादिकारी बताए जाते हैं